देखो वो आ गया, देखो वो आ गया, येस पीपल, so finally the news is here, even though ICI ने official notification नहीं release करी है, हम सब को पता है कि भाई साथ, पार्लेमेंट ने अप्रूफ कर दिया है, कही ना कही 1st of July से the new course is expected to be implemented, और इस सब के बीच हम यहाँ पे tension नहीं फिलाएंगे, हम यहाँ पे सर सिरफ बात क तो मेरा नाम है शुवम केस्वानी, a chartered accountant by profession and teacher by passion and secured all India rank 8 at the CA final exams, तो इस वीडियो में आपके साथ discuss करने वाल हूँ, how you should approach this news, चाहे आपका exam November 23 में या May 24 में, वीडियो पे like target रखेंगे सर कितना 200 likes का और मुझे पूरा विश्वास से आप अचीव करा देंगे, तो सर सबसे प अरजू ने सर उसको क्या दिखनी चीए, उसको मचली की आख दिखनी चीए, और जो मचली की आख है, वो सिरफ November 23 है, and let me tell you, जब ये transition आता है न, November 23 से May 24 तो इंस्टिट्यूट चाहेगा, कि जितने भी बच्चे हैं, November 23 में दे रहे हैं, वो पास कर जाए, और उनको May 24 को न देखना पड़े, तो मैं आपको बस इत्री सी बात कहूंगा, जुट जाओ, जुट जाओ, जून का महीना चल रहा है, जून है, जुलाई है, ऑगस्ट है, सेप्टेमबर है, ऑक्टूबर है, पांच महीने है तुमारे पास, और ये पांच महीने अगर आपने पूरी शिद बच्चों की आती है, तो अगर आपका नवेंबर 23 एक्जाम है, जस्ट गो विद द फ्लो, जस्ट जाओ, और धूम मचा दो, एंड आप क्लियर कर जाओगे, और जो भी आपने सोचा है, एक ग्रुप देना, एक ग्रुप की प्रिपरेशन करो, दो ग्रुप देने, दोनों सफल हो जाएगी, अब बात आती है सर में 24 स्टुडेंट्स की, हमने सर कई सारी क्लासेश पहले कर ली है, दो तीन क्लासेश कुछ और पेंडिंग है, किस तरह से हम अमेंडमेंट्स कवर करेगे, किस तरह से क्या चीशे कर वर करेगे, यह आपकी टेंशन है यह आपकी 24 में exam है, these people enrolled for my November 23 audit batch, तब मैंने इनको कहा था कि भाई, essays कर लो, professional ethics कर लो, यह तो common नहीं रहने वाले, इसमें institute कुछ change नहीं करेगा, तो वो अगर पार्ट आपने कर लिया है, तो जो भी additional topics institute लेके आएगा, these amendment videos will be provided in your google drive by me, तो आप उसकी tension मतलो, आप उसके बारे में मत करा के दूँगा, कोई ऐसा नहीं है, even मैं responsibility लेता हूँ, अकाश सर की, बीबी सर की, जो बीबी सर है, उनका तो चलो batch ही, कही ना कही, वैसा रहता है, May 24, November 24 का, तो जो अभी July में batch start होगा, अब उसके साथ, इनिशेट कर सकते हो, बट अकाश सर के साथ, जैसे की FR है, अब FR म additional questions रहेंगे, जो भी institute additional incorporations करता है, I am sure he will provide to his current students, तो उसमें आपको मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत की बात है, but, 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 अगर अभी तक आपने अपनी classes ही नहीं शुरू करी, अगर अभी तक आपने अपनी classes ही नहीं शुरू करी, ये सोच के, कि सर, May 24 में new syllabus आएगा, उसके इसाब से मैं अपनी classes शुरू करूँगा, तो ये आप गलत कर रहे हो, this is something that you are doing wrong, please make sure आप अपनी classes शुरू कर ले, और खतम भी कर ले, यानि आपको FR और SFM इन दोनों में से किसी के साथ भी आप start कर सकते हो, and इन classes को जल्दी से शुरू करो, और end करो, and make sure इसको आप से कोई भी एक पहले उठाओ, और दोनों को सबसे पहले complete करो, फिर आपको I think DT, IDT कर लेना चीए, and sir audit को आप एकदम last में लेना, sir आप being a audit faculty ऐसा क्यों कह रहे हो, यार देखो simple सी बात है, जो आपका audit है, being a little theoretical subject on a side, even though we provide revisions, ऐसे class के साथ साथ हम करते चलते है, but still, जितना आप उसको near to the exam करोगे, उतना आपके लिए शायद से वो beneficial रहेगा, तो अगर अभी तक आपने classes start नहीं करिये, तो मैं आपको flow बता जता हूँ, FR, SFM कर लो, फिर DT, IDT कर लेना, then you can go ahead with the audit classes, ठीक है, मज़ा आज जाएगा, now telling you one more thing, जब भी इस तरह के transitions आते हैं, not everyone is dynamic enough to deal with this transitions, हर बंदा इतना dynamic नहीं होता कि वो इन transition से deal कर पाए, तो मेरी आप से बस एक request रहेगी, जो भी मैं आपको guidance देता जा रहा हूँ, उसको अच्छे से implement करते जाना, हर दिन को productivity, productivity deal करते रहना, और आप अपने targets achieve करते रहना, आप सफल हो जाओगे, ऐसे time पे, आपके जैसे स you are there on your targets, जो भी नया material आएगा, जो भी amendments आएगी, जो भी चीज़े होंगी, we teachers are there to support you, आपको कोई घबराने की जरूरत नहीं है, but yes, एक चीज जो आपको कंडे की जरूरत है, just support yourself, just take good decisions for yourself everyday, maintain a healthy lifestyle, maintain a productive lifestyle and yes, you'll be able to achieve your targets, I hope इस वीडियो से आपको कहीना कही clarity मिली है कि आपने क् पोच रखनी है, because अगर सोच सही होती है, तो action सही होते है, और action सही होते है, तो results भी आते ही है, और yes, यही खुशी-खुशी मद लगा के पढ़ते रही है, क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे, तभी आगे पढ़ेंगे, wish you the best, have a awesome day ahead, हमेरा ही audit के, फिर मिलेंगे, चलते चलत है, वीडियो को लाइक नहीं किया, तो do like it, and yes, stay subscribe for more such videos, have a great day.